नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पिछले आठ महीनों से जेल में बंद दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को सुप्रीम कोर्ट से भी राहत नहीं मिल सकी है। सोमवार को सिसोदिया की याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने उन्हें जमानत देने से इनकार कर दिया। दिल्ली शराब नीति में कथित भ्रष्टाचार और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों के चलते मनीष सिसोदिया को इसी साल 26 फरवरी को अरेस्ट किया गया था। मनीष सिसोदिया को जमानत नहीं मिलना जाँच एजेंसियों, ईडी और केंद्रीय जाँच ब्यूरो के लिए बड़ी जीत माना जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक जाँच एजेंसियाँ इस आदेश को जमानत की सुनवाई के दौरान उनकी दलीलों और शीर्ष अदालत के समक्ष पेश किए गए सबूतों की स्वीकृति के रूप में देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को बेल देने से किया इनकार। अगले तीन महीने के लिए जमानत के रास्ते भी हुए बंद। मामले में नंबर एक आरोपी बनाए गए सिसोदिया को फरवरी में सीबीआई ने गिरफ्तार किया था। सिसोदिया पर इस मामले में सबूत नष्ट करने और अन्य आरोपियों के साथ मिलकर कोई शराब कारोबारियों के लिए मौद्रिक लाभ के बदले में एक नीति लागू करने की साजिश रचने के आरोप हैं। इसके बाद ईडी ने मार्च में मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में सिसोदिया को गिरफ्तार किया था। सुप्रीम कोर्ट से पहले ट्रायल कोर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट ने भी सिसोदिया की जमानत याचिका खारिज कर दी थी।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।